हेमकुंद मृणालाभम दैत्यानां परमं गुरुं सर्वशास्त्र प्रवक्तारं तम भार्गव प्रणमाम्यहम्। जय माता दी। 23 मई 2022 में शुक्र का राशि परिवर्तन होने जा रहा है मित्रों, यानी कि शुक्रदेव मेष राशि में जाने वाले हैं और 23 मई से लेकर और 18 जून तक यानी 26 दिन शुक्रदेव मेष राशि में रहेंगे। और मेष राशि में जैसे ही शुक्र का राशि परिवर्तन होगा तो शुक्रदेव और राहु देव एक ही राशि में आ जाएंगे, जिस कारण से बनेगा लज्जित दोष। जो चार राशियों को रहना पड़ेगा उससे सावधान। वो सावधानी क्या है इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। यदि आप वो सावधानी रखते हैं मित्रों तो आपका बाल भी बांका नहीं होगा, नहीं तो आप पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। अक्सर क्या होता है कि आप लोग कुंडलियाँ जब दिखाते हो जब आपको नुकसान हो जाता है, जब आप डूब जाते हैं, रो लेते हैं, पिट लेते हैं, नौकरी छूट जाती है, व्यापार में नुकसान हो जाता है या कोई अपयश लांछन आप पे लग जाता है, तब आप कुंडली दिखाते हैं। तो इसलिए चार राशियों को मैं अवेयर करूंगा और छह राशियों को मिलेगी बहुत बड़ी खुशखबरी। इसके बारे में इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। और आपने ये चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, Facebook में देख रहे हैं तो शेयर जरूर करें। चलिए बात करते हैं मेष राशि के बारे में, जो 23 मई में शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है। सबसे पहले मेष राशि पे उसका इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि मेष राशि में ही ये परिवर्तन हो रहा है। यहाँ पर पहला लज्जित दोष बनेगा, यानी कि मेष राशि वाले जो जातक और जातिकाएं, खासकर मैं यंग लोगों से बात करना चाहता हूं कि बुरी आदतों को 26 दिन आप त्यागें, बुरी संगतों के साथ में बिल्कुल बायकॉट करें, बुरे दोस्तों के साथ में यात्रा ना करें, बुरे दोस्तों के साथ में कोई प्लानिंग ना बनाएं, नहीं तो आप फंस सकते हैं। थोड़ा सावधान हो जाए और मन की बात किसी भी बुरे व्यक्ति को या जो इधर की उधर करता है उस व्यक्ति को तो कतई इन 26 दिन ना बनाए बताए, वरना आपको नुकसान होगा, आपके ऊपर राजनीति होगी जिससे आपको आर्थिक भी लॉस हो सकता है और मान हानि का भी लॉस हो सकता है। साथ ही साथ मेष राशि वालों और खासकर युवा लोगों को, मैं बच्चों को ये कहना चाहता हूँ, वाहन चलाते हैं तो चलाएं, लेकिन बड़ी सावधानी से चलाएं इन 26 दिन, और ड्रिंक करके वाहन बिल्कुल ना चलाएं। याद रखिएगा, वाहन में जरा सी भी कोई गड़बड़ी हो, ब्रेक की प्रॉब्लम चल रही हो, पैड की प्रॉब्लम चल रही हो तो उसको तुरंत ठीक कराएं, उसको इग्नोर ना करें, नहीं तो वाहन आपको धोखा देगा। शुक्र के साथ में राहु, शुक्र वाहन का कारक होता है, राहु का मतलब गड़बड़ी, आप बड़ी प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। साथ ही साथ ये 26 दिन मेष राशि वालों को किसी को धन उधार नहीं देना है, यानी कि धन के मामले में किसी पर भी आपको भरोसा नहीं करना है। बस ये 26 दिन इन बातों का ध्यान रख लीजिएगा, आप बच जाएंगे। अब बात कर लेते हैं वृषभ राशि की। तो वृषभ राशि के लिए सूर्य और बुध शुक्र की राशि वृषभ राशि में बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं जो ये शुक्र का राशि परिवर्तन होगा, माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बरसेगी, होगा आपको अच्छा लाभ।
दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा। साथ ही साथ कोई नया काम की आपकी शुरुआत हो सकती है, नए काम का ऑफर वृषभ राशि को प्राप्त हो सकता है और आपके यात्रा के योग इन 26 दिनों के अंदर बन रहे हैं। साथ ही साथ आप बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि के लिए भी शुक्र का राशि परिवर्तन बड़ा लाभप्रद है। नया वाहन का योग बनता है या किसी न किसी भौतिक वस्तु को खरीदने का योग बनता है। भौतिक वस्तु क्या है याद रखिएगा, tv, मोबाइल, लैपटॉप, ऐसी जो हमें सुविधा के लिए आलीशान लग्जरी लाइफ के लिए हम खरीदते हैं उसे भौतिक वस्तु कहा जाता है। तो भौतिक वस्तु खरीदने का आपका योग बन रहा है। साथ ही साथ आपका रुका हुआ धन भी इन 26 दिनों में आपको प्राप्त होगा। अगर आपका कहीं पर रुका हुआ धन है तो आप 23 मई के बाद उस व्यक्ति से आप ट्राई कीजिएगा, आपका धन जरूर मिल जाएगा। और माँ लक्ष्मी की कृपा आप पे 26 दिन बरसेगी, जिस वजह से आपके रुके हुए काम भी बनेंगे। यानी 23 मई से लेकर 18 जून तक आपको खाली नहीं बैठना है, भरसक प्रयास करना, माँ लक्ष्मी आपके साथ हैं। साथ ही साथ देखा जाए परिवार का कोई ना कोई सदस्य, अगर आपके भाई बहन आपके साथ रहते हैं, माता पिता रहते हैं या दादा दादी भी साथ में रहते हैं, तो कोई ना कोई सदस्य आपको कोई ना कोई खुशखबरी देगा, यानी परिवार का भी कोई ना कोई शुभ काम जरूर होगा। तो मिथुन राशि के लिए गोचर लाभकारी है। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि के लिए। तो दूसरा लज्जी दोष यहाँ पर बन रहा है, इनके लिए बन रहा है। पहली चीज, मैं सिंह राशि वाले वैसे तो बहुत बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं, फिर भी मैं उनको एडवाइस देना चाहूँगा कि इन 26 दिन परिवार से बेफालतू में ना उलझे, नहीं तो पति पत्नी भाई बहनों से ज़बरदस्त वाद विवाद हो सकता है, व्यक्ति घर को छोड़ के भी जा सकता है। इसलिए बेफालतू में किसी की कमियां ना निकाले, किसी से बिल्कुल ना उलझे। आपका आपके ऊपर लज्जी दोष यानी लज्जा का सामना आपको करना पड़ सकता है, रिलेशन आपका बहुत बिगड़ सकता है। साथ ही साथ अगर आप इन 26 दिन में कोई नया काम करने जा रहे हैं तो अभी थोड़ा सा उसको विराम देने की ज़रूरत है, या नया काम अगर आपने बिल्कुल उसका मुहूर्त निकाल लिया है तो थोड़ा सोच समझ के करें। ये भी माने कि ये 26 दिन अनावश्यक खर्चे, अनावश्यक नुकसान आपको झेलने पड़ेंगे, अनावश्यक कठिनाएं आपके जीवन में आएगी इन 26 दिन, ये याद रखिएगा। नौकरी से संबंधित अगर मैं बात करूं तो नौकरी में पद प्रमोशन या नौकरी में कोई भी इवेंट होने वाला है तो वो थोड़ा डिले हो सकता है इन 26 दिनों में, ऐसा योग नज़र आ रहा है। यानी कि नौकरी में कोई ना कोई पद प्रमोशन, नई नौकरी या नया कुछ ना कुछ ऑफर का आपका योग तो सिंह राशि वालों बन रहा है, लेकिन वो डिले हो सकता है क्योंकि लज्जी दोष आप पे एक्टिव है। साथ ही साथ मैं यही कहूँगा कि वाहन का कारक शुक्र होता है, तो वाहन बड़े सावधानी से चलाए और ड्रिंक करके तो बिल्कुल वाहन ना चलाए, नहीं तो कहते हैं ना सावधानी हटी और दुर्घटना घटी, आप खुद ही जिम्मेवार होंगे दुर्घटना के। अब अगली राशि के बारे में बात कर लेते हैं, वो है कन्या राशि। तो कन्या राशि के लिए शुक्र का राशि परिवर्तन बहुत लाभकारी नजर आ रहा है। पहला चीज, काम संबंधी आपको सफलता इन 26 दिनों में मिलेगी। साथ ही साथ किसी प्रोजेक्ट में आपका सिलेक्शन भी हो सकता है, आपका ऐसा योग बन रहा है। साथ ही साथ गांव या पिता के घर की यात्रा या पैतृक घर की यात्रा भी इन 26 दिन में आप करेंगे और मकान की मरम्मत या रेनोवेशन का काम भी आपका हो सकता है। तो कुल मिला के आपके लिए भी ये 26 दिन बहुत लाभकारी है कन्या राशि के लिए। अब बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि तीसरी राशि है जिस पे लज्जित दोष का प्रभाव है, यानी कि अगर आप सावधानी रखेंगे तो रत्ती भर भी आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा, याद रखिएगा। ये जो सारी चीज़ें आपको गोचर के राशि परिवर्तन के बारे में मित्रों बताई जाती है, वो सावधानी के लिए बताई जाती है कि आप लोग हमारे सब्सक्राइबर हैं, आपका रत्ती भर भी बिगड़े ना। बाकी तो ईश्वर सर्वोपरि, आप जानते हैं कि ईश्वर जो चाहता है वही होता है, हमारा काम आपको अपडेट देना है। चलिए आप तुला राशि के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो लज्जित दोष बन रहा है, आपको भी 26 दिन, जो, 26 दिन यानी 18 जून तक कोई भी नया काम खासकर धन संबंधी नहीं करना है। शेयर में निवेश कर रहे हैं तो रुक जाइए, या फिर आप किसी को धन उधार दे रहे हैं तो रुक जाइए, कोई धन से संबंधित काम कर रहे हैं तो थोड़ा रुक जाइए, रुकने में कुछ नहीं जाता। ये खराब ग्रह हो सकता है आपको नुकसान दे दे, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि वक्त के सामने बुद्धि भी हार जाती है। और ऐसे में क्या होता है कि बड़े-बड़े बुद्धिमान लोग देखें जिनका वक्त साथ नहीं देता, आप जानते ही आपके अड़ोस पड़ोस में होंगे, तो वो कुछ नहीं कर पाते। और बहुत से ऐसे लोग भी देखेंगे, लापरवाह वाले लोग देखेंगे, मूर्ख लोग देखेंगे, जिनके साथ में वक्त का आशीर्वाद है और वो बुलंदियों पे है, उन पे दिमाग नहीं है, उनके अंदर कोई पंक्चुअलिटी नहीं है, लेकिन वो बुलंदियों पे है। और बहुत से बुद्धिमान लोग होंगे जो कि खाक छान रहे होंगे। कारण क्या है कि वो समय की नज़ाकत को समझ नहीं पाए और गलत समय पे उन्होंने स्टेप उठा लिए, इसलिए वो नुकसान में जा रहे हैं। नहीं तो बुद्धिमान लोग तो अच्छे ही हैं। अब दूसरी चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं कि आपको इन 26 दिन बुरे दोस्तों से बिल्कुल रिलेशन नहीं रखना है। बुरे दोस्तों का मतलब तो आप जानते हैं कौन होते हैं बुरे दोस्त। उनके साथ में यात्रा नहीं करनी है, उनके साथ में कोई प्लानिंग 26 दिन नहीं बनाना है, उनके साथ में कोई भी बात 26 दिन शेयर मत कीजिएगा, नहीं तो आप संकट में आ जाएंगे। साथ ही साथ किसी की ऑफिस में, घर में बुराई बिल्कुल 26 दिन ना करें, नहीं तो कहीं ना कहीं राजनीति होगी, वो व्यक्ति आपकी बात को लीक करेगा और फंस आप ही जाएंगे। यानी कि बॉस, बॉस, उच्च अधिकारी या भाई बहन या पत्नी या फिर कलीग की बुराई बिल्कुल 26 दिन ना करें, क्योंकि ये षड्यंत्र वाले दिन है। शुक्र राहु के साथ में बैठा, और राहु कैसा ग्रह है मित्रों? राहु वो ग्रह है जो देवताओं की पंक्ति में बैठ के अमृत चख गया और देवताओं को पता तक नहीं चला। तो इसलिए आपको इस षड्यंत्र को समझना है और समझाने के लिए हम बैठे हैं आपके पास। साथ ही साथ चौथी दे, देखी जाए तो आपको कोई भी रिस्की काम इस 26 दिन में टालना है, यानी कोई जोखिम भरा काम कर रहे हैं या फिर बहुत सारे यंगस्टर लोग क्या करते हैं, जोखिम भरा ही काम कर लेते हैं। आप यात्रा करने जाते हैं समुद्र में या में गोते मारने लग जाते हैं, नदियों के अंदर आप तैराकी करने लग जाते हैं या पहाड़ों से जंपिंग कहते हैं ना, वो कूदने लग जाते हैं। कोई भी रिस्की काम 26 दिन युवा और वृद्ध लोग नहीं करना है। धन का निवेश शेयर में, मार्केट में बहुत ज़्यादा पैसा कि अभी शेयर मार्केट गिरी हुई है तो मुझे कमा लूँगा, कोई भी रिस्की काम 26 दिन नहीं करना। अगर 26 दिन आप थोड़ा सा सावधान रहे तो अच्छा कमा लेंगे, नहीं तो कहते हैं ना सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। इसी प्रकार से और इसका देखा जाए तो आप वृश्चिक राशि के बारे में बात कर लेते हैं तो वृश्चिक राशि के लिए ये शुक्र का राशि परिवर्तन बड़ा लाभकारी है। भूमि का क्रय विक्रय का आपका योग बन रहा है या किसी भौतिक वस्तु को खरीदने का योग चल रहा है। और भौतिक वस्तु में tv, मोबाइल, लैपटॉप, जो भी लग्जरी आइटम होता है घर से संबंधित या आपसे संबंधित, वो भौतिक वस्तु में शामिल होता है। इसी प्रकार से जो है दूसरी घटना ये हो रही है वृश्चिक राशि का, तीर्थ यात्रा, मंदिर, पहाड़ों की यात्रा के इन 26 दिन योग बन रहे हैं। विदेश संबंधी आपको आपको कोई काम प्राप्त होगा, आपको कोई लाभ प्राप्त होगा या विदेशी मित्र आपसे मिलने आएगा, ऐसा योग नजर आ रहा है, यानी विदेश से कुछ कनेक्टिविटी आपकी हो रही है। साथ ही साथ ससुराल के साथ में आपकी यात्रा के भी योग लिखे हैं। तो वृश्चिक राशि के लिए भी शुक्र का राशि परिवर्तन 26 दिन बहुत लाभकारी है। इसी प्रकार से धनु राशि के बारे में आप बात करें और ये चौथी राशि और अंतिम राशि है जिसपे लज्जी दोष का प्रभाव रहेगा, यानी कि बुरे दोस्तों से आपको भी बच के रहना है, याद रखिएगा। और जोखिम भरा काम से आप बचे, याद रखिएगा। साथ ही साथ वाहन चलाते समय बिल्कुल ड्रिंक ना करें, या वाहन चला रहे हैं तो देख ले कि वाहन में कोई गड़बड़ी गड़बड़ी तो नहीं है, ब्रेक की प्रॉब्लम तो नहीं है, ऑयल की प्रॉब्लम तो नहीं है, इंजन में प्रॉब्लम तो नहीं है, नहीं तो वाहन आपको बड़ा परेशान 26 दिन करेगा। शेयर या किसी को धन उधार बिल्कुल ना दे, यानी कि शेयर में निवेश ना करे, किसी को धन बिल्कुल उधार ना दे। अगर धनु राशि वाले ये चार चीज़ें कर लेते हैं तो उनको हानि हो ही नहीं सकती। ज्योतिष क्या है, संकेत का की कला है, यानी हमने आपको संकेत दे दिया, बाकी समझे ना समझे वो आपकी है। कहा जाता है विनाश काले विपरीत बुद्धि, जिसका विनाश काल मित्रों लिखा है ना वो तो इसके अगेंस्ट ही करेगा, क्योंकि उसका विनाश लिखा है, याद रखिएगा। साथ ही साथ अब बात कर लेते हैं अगली राशि के बारे में, वो है मकर राशि। तो मकर राशि में देखा जाए तो ये जो शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है, देखा जाए तो आपका मानसिक और शारीरिक कष्ट दूर होगा, स्वास्थ्य आपका अच्छा होगा, अचानक धन लाभ के योग आपके बन जाएंगे, यानी कि कहीं ना कहीं से धन आपके पास अच्छा प्राप्त होगा। अचानक ही आपके पास बहुत सारा काम होगा जिसका काम का प्रेशर आपके ऊपर रहेगा। तो मकर राशि के लिए भी काफ़ी अच्छा है।
अब अंतिम राशि के बारे में बात करें तो वो है कुंभ राशि। तो कुंभ राशि के लिए शुक्र का राशि परिवर्तन अच्छा बुरा दोनों है। यानी कि पहले तो माता जी की बात कर लेते हैं। तो आपकी माता की, की स्वास्थ्य की परेशानी शुक्र के राशि परिवर्तन से बढ़ सकती है, यानी माता हेल्थ से परेशान रहेंगी 26 दिन और आप भी उल्टी दस्त या पेट के इन्फेक्शन से आप परेशान रहेंगे। तो इधर उधर का खाना बिल्कुल कुंभ राशि वाले बंद कर दें 26 दिन, नहीं तो आपको इन्फेक्शन की प्रॉब्लम और पेट संबंधी कॉन्स्टिपेशन, उल्टी दस्त की परेशानी बहुत ज़्यादा रहेगी। साथ ही साथ फाइनेंस और प्रोफेशन के लिए देखा जाए तो शुक्र का राशि परिवर्तन जहां शारीरिक रूप से अच्छा नहीं है वहां पर आर्थिक रूप से बहुत अच्छा है। अचानक ही आपको धन मिलेगा या धन संबंधी कोई ऑफर मिलेगा, किसी मित्र से या किसी कर्मचारी से आपको बड़ा काम, बड़ा धन लाभ, बड़ा एडवाइस, जिससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। यानी कि 26 दिन प्रोफेशनली करियर के लिए शुक्र का राशि परिवर्तन लाभकारी है। और मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।